असंतुलित पर्यावरण आज जीवन मरण का प्रश्न बन चुका है। इससे आप और हम आंखें चुरा नहीं सकते। ये हमारे जीवन पद्धति के हर एक हिस्से को प्रभावित कर रहा है। जब बारिश शुरू होने का समय होता है, तब बेतहाशा गर्मी पड़ती है। आकाश में बादल का नामो निशान नहीं रहता। सूखे की मार किसानों की कमर तोड़ देती है। किसानों को इससे होने वाले नुकसान के कारण ही कृषि आज घाटे का सौदा बनता जा रहा है। पानी की कमी के कारण जब खेती प्रभावित होती है तो वर्तमान उत्पादन पद्धति का मूल स्रोत बिजली ही विकल्प के रूप में दिखाई पड़ती है। काश बिजली होती तो पंप चालू कर खेतों का पटवन किया जा सकता था, परंतु बिजली का उत्पादन भी इतनी मात्रा में नहीं है हमारे पास कि शहर तो शहर, गांवों को 24 घंटे बिजली मुहैया कराई जाए। केंद्र सरकार ने 2022 तक देश में एक लाख मेगावाट ग्रीन एनर्जी उत्पादन का निर्णय लिया है, जिसमें चालीस हजार मेगावाट रूफटॉप छत के ऊपर एवं साठ हजार मेगावाट ग्रिड आधारित बिजली उत्पादन का लक्ष्य है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सूर्य से हमें असीमित रोशनी यानी ऊर्जा प्राप्त होती है, जो बिजली उत्पादन के लिए एक बड़ा विकल्प के रूप में हमारे सामने है। जरूरत है इसे उपयोग में लाएं कैसे। इस काम के लिए Bihar renewable energy development agency जैसी कई संस्थाएं इस काम को आगे बढ़ाने में जुटी हैं। सोलर प्लेट से चलने वाले दो हॉर्स पावर मोटर पंप से लेकर पाँच हॉर्स पावर तक का सोलर पंप का उपयोग कर आप एक एकड़ जमीन से लेकर पाँच एकड़ जमीन तक की सिंचाई कर सकते हैं। दो एचपी सोलर पंप के लिए छह सोलर प्लेटों को इस्तेमाल में लाया जाता है, जो 1800 वाट बिजली हमें एकत्रित करके देती है, यानी प्रति प्लेट हमें 300 वाट बिजली एकत्रित करके देती है। पाँच सालों के मेंटेनेंस के साथ प्लेटों की 25 सालों की गारंटी के साथ इसकी कीमत दो हॉर्स पावर मोटर पंप की लगभग दो लाख पचहत्तर हजार रुपये आती है एवं पाँच एचपी मोटर पंप की कीमत लगभग छह लाख पचहत्तर हजार रुपये आती है। इसकी खरीदारी पर भारत सरकार एवं बिहार सरकार की ओर से एक बड़ा अनुदान भी दिया जा रहा है। अनुदान में मिलने वाली राशि भारत सरकार की तरफ से 30 प्रतिशत है, जबकि 45 प्रतिशत का अनुदान राशि बिहार सरकार द्वारा दी जा रही है। मात्र 25 प्रतिशत की राशि हमारे किसान भाई अपनी जेब से लगाकर विकराल रूप लेती बिजली समस्या से छुटकारा पाकर आज हमारे किसान भाई अपने खेतों का पटवन कर दूसरी हरित क्रांति की ओर कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ रहे हैं। ये कदम प्रधानमंत्री की सबका साथ सबका विकास की भावना को चरितार्थ कर रहा है।